हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? उम्मीद हो आप सब अच्छे होंगे। और आज हम पृथ्वी हमारा आवास भूगोल लेसन नंबर फोर मानचित्र या मैप के बारे में पढ़ेंगे और लेसन को समझेंगे। ओके, सबसे पहले हम यहाँ जो डायग्राम देख रहे हैं तो ये क्या है? दिक सूचक है, जिससे हम डायरेक्शन का पता लगते हैं, लगाते हैं। जो दिशाएँ होती हैं उनके बारे में पता लगाते हैं। जो रेड पॉइंट है ये हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन के अंदर दिखाता है, नॉर्थ डायरेक्शन को दर्शाता है। ठीक है, तो नॉर्थ के अपोजिट में आप सबको पता है ये हमारी साउथ है, ये हमारी ऊपर नॉर्थ है, इधर हमारी ईस्ट है और इधर हमारी वेस्ट है। ओके, तो ये जो रेड पॉइंट है दिक सूचक का, ये हमेशा नॉर्थ की तरफ पॉइंटेड होता है। ओके, अब हम मानचित्र के बारे में यहाँ रीड करेंगे। मानचित्र या मैप है वो हमारी कैसे मदद कर सकते हैं, उनसे हम किन सूचनाओं के बारे में, किन किस स्थानों के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, कितने प्रकार के मैप होते हैं, इन सब के बारे में हम लेसन में समझेंगे। ओके, वीडियो को ध्यान से सुनना है और समझना है। तो सबसे पहले हम यहाँ मानचित्र देखते हैं। मानचित्र क्या है? मानचित्र पृथ्वी की सतह या इसके एक भाग को पैमाने के माध्यम से समतल सतह पर या चपटी सतह पर खींचा गया एक चित्र है। तो मानचित्र पूछ सकते हैं कि पृथ्वी की जो सतह है इसके किसी एक भाग को या पूरी पृथ्वी के बारे में किसी समतल सतह या कागज पर जो इसके बारे में हम डायग्राम बना के दिखा सकते हैं या समझा सकते हैं उसको बोलते हैं मानचित्र। ओके, मानचित्र से हम पृथ्वी का अध्ययन करना चाहते हैं तो ग्लोब के लिए का पहले हमने ग्लोब के बारे में पढ़ा था कि ग्लोब से हम पृथ्वी के अलग-अलग समुद्रों के, महासागरों के, महादेशों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे ही हम मानचित्र से देश, राज्य, जिले, शहर और गांव के बारे में भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ओके, तो इस प्रकार मानचित्र हमारी विभिन्न प्रकार की जो ज़रूरतें हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है। मानचित्र एक छोटे से क्षेत्र को भी और उसके कुछ फैक्ट को भी बताता है। मानचित्र एक बड़ी किताब की तरह तथ्य हो सकते हैं। बहुत से मानचित्रों को एक साथ रखते हैं जिसको हम एटलस बोलते हैं। एटलस की जो बुक है उसमें बहुत सारे अलग-अलग मैप हम देखते हैं, वहाँ से जानकारी प्राप्त करते हैं। तो अलग-अलग पैमाने से खींची गई मापों को आधारित होता है। मानचित्रों से हम ग्लोब की अपेक्षा ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ डिफरेंस बताया गया ग्लोब और मानचित्र में। ओके, मानचित्र अलग-अलग प्रकार के होते हैं। तो कितने प्रकार के होते हैं ये हम नीचे देखते हैं। तो मानचित्र मोस्ट तीन प्रकार के होते हैं। पहला यहाँ हम देखते हैं भौतिक मानचित्र। तो भौतिक मानचित्र में जिसमें हम पर्वत, पठार, मैदान, नदियाँ और महासागर, इन सभी को हम देख पाते हैं या फिल करते हैं, जो ब्लैंक मैप होता है तो वो ऐसा होता है भौतिक मानचित्र, ठीक है, जिसमें हम भौतिक या ऊंचावच मानचित्र भी कह सकते हैं, यानी पर्वतों की ऊंचाई, पठारों की ऊंचाई, मैदानों की, नदियों की, इन सब की गहराई के बारे में, महासागरों की गहराई, ये सब हम भौतिक मानचित्र पर फिल कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा राजनीतिक मानचित्र, पॉलिटिकल मैप। इसमें क्या होते हैं, स्टेट्स, जो नगर हैं, सिटीज हैं, शहर हैं, गाँव हैं, विश्व के अलग अलग देशों के राज्यों और उनकी सीमाओं के बाउंड्री को के बारे में हम दिखाते हैं, वो मानचित्र होते हैं राजनीतिक मानचित्र, ठीक है, जिसे हम अलग अलग देशों की, राज्यों की, गाँवों की, शहरों की, नगरों की बाउंड्री को दिखाया जाता है, उसको बोलते हैं राजनीतिक मानचित्र। थर्ड है हमारा थीमेटिक मानचित्र। थीमेटिक मानचित्र में हम यहाँ देखेंगे सड़क के बारे में, वर्षा कौन से राज्य में, कौन से देश में कितनी हो रही है, वनों के बारे में, उद्योगों के बारे में, इन सब के बारे में हम कौन से मानचित्र पर समझेंगे, थीमेटिक मानचित्र पर। तो ये तीन प्रकार के मानचित्र हमें यहाँ पता चला, भौतिक, राजनीतिक और थीमेटिक, ये समझना जरूरी है। अब यहाँ पूछा जा सकता है मानचित्र के घटक कितने हैं, तो मानचित्र के यहाँ तीन घटक हैं, दूरी, दिशा और प्रतीक। ये याद रखना है, डिस्टेंस, डायरेक्शन और सिंबल्स, ठीक है। अब हम सबसे पहले दूरी के बारे में देखते हैं कि दूरी मानचित्र में कैसे दिखाई जाती है। मानचित्र एक आरेखण है, आरेखण मतलब चित्र बनाया गया है, पूरे विश्व का हो सकता है, विश्व के किसी एक पार्ट का हो सकता है, जिसको हम कागज़ पर दिखाते हैं। यह कह सकते हैं कि मानचित्र छोटे पैमाने पर खींचा जाता है, बनाया जाता है। इतनी सावधानी से किया काम किया जाता है, बनाया जाता है मानचित्र। स्थानों के बीच की दूरी ऐसा लगे कि जैसे वास्तविक दूरी हो। वैसे तो हम वास्तविक दूरी को मानचित्र पर नहीं शो कर सकते हैं, लेकिन ऐसा लगे कि मानचित्र पर जो दिखाया गया वो रियल लगे। ये तभी संभव हो सकता है जब कागज़ पर एक छोटी दूरी स्थल की बड़ी दूरी को व्यक्त करती है, यानी कि स्थल की जो दूरी है वो कागज़ पर छोटी दूरी के रूप में व्यक्त की गई है। इसका उद्देश्य क्या है, एक पैमाना लिया जाता है, स्केल जिसको बोलते हैं। स्थल पर वास्तविक दूरी और मानचित्र पर दिखाई गई दूरी के बीच का अनुपात होता है। तो यहाँ पैमाना पूछा गया है, जो भूमि पर वास्तविक दूरी है जमीन पर और मानचित्र पर जो दूरी है उसका अनुपात है। उदाहरण के लिए यहाँ हम देखते हैं आपका जो स्कूल है, आपके घर के बीच में कितनी दूरी है, टेन किलोमीटर की दूरी है। तो मानचित्र पर हम उसे टू सेंटीमीटर की दूरी से व्यक्त करेंगे। तो इसका अभिप्राय है कि मानचित्र का एक सेंटीमीटर स्थल के पाँच किलोमीटर को दर्शाएगा। तो जो मानचित्र पर डिस्टेंस है और ओरिजिनल जो डिस्टेंस है उसमें इस तरह से उसके सिंबल बनाए जाते हैं। ओके, तो ये पैमाने की जो डिस्टेंस है उसके बारे में यहाँ दिखाया गया है। ओके, अब यहाँ देखते हैं कि जब बड़े क्षेत्रफल वाले भागों जैसे महाद्वीपों, देशों को कागज़ पर दिखाना हो तो हम छोटे पैमाने का उपयोग करेंगे। यानी कि हम इतने बड़े महाद्वीप को तो पूरे मानचित्र पर नहीं दिखा सकते, तो उसके लिए हम छोटे पैमाने का प्रयोग करेंगे। तो मानचित्र पर पाँच सेंटीमीटर है और स्थल पर ज़मीन पर 500 किलोमीटर। तो यहाँ 500 किलोमीटर को किसके इक्वल मानेंगे हम? पाँच सेंटीमीटर को। तो इसको बोलते हैं छोटे पैमाने वाला मानचित्र, यानी मानचित्र पर छोटे पैमाने का प्रयोग किया गया। ओके, जब छोटे क्षेत्रफल वाले भाग जैसे आप किसी गांव या शहर को कागज़ पर दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए हम जैसे स्थल की है 500 मीटर की दूरी, तो उस पाँच, यहाँ तो हमने 500 किलोमीटर को 5 सेंटीमीटर दिखाया था, बड़ी चीज़ को छोटे पैमाने पर और छोटी चीज़ को बड़े पैमाने पर, तो 500 मीटर को 5 सेंटीमीटर में दिखाया गया है। तो इस प्रकार के जो पैमाने को हम बड़ा पैमाना वाला मानचित्र कह सकते हैं। तो ये समझ में आ गया होगा बड़ा पैमाना और छोटे पैमाने की किस प्रकार से डिफरेंस यहाँ पर दिखाया गया है। ओके, अब यहाँ देखते हैं ये सिंबल दिखाए गए हैं, ये सिंबल हैं सभी, जैसे किसी गांव के अगर हम जानना चाहें किसी चित्र के द्वारा तो खेल का मैदान, ये घास दिखाया गया है, पेड़ दिखाए गए हैं, पोस्ट ऑफिस दिखाया गया है, ये शॉप दिखाई गई है, बैल कुआं दिखाया गया है, यहाँ पर स्कूल विद्यालय दिखाया गया है, ये विकास का है, इसका इस, सब के अलग अलग ये फलोद्यान यानी फलों के बगीचे के बारे में दिखाया गया। तो ये सिंबल बनाए जाते हैं मानचित्र पर दिखाने के लिए, ठीक है। तो ये हम, हम जो बिंदु है, हमारी जो दिशाएं हैं तो उनके बारे में, तो मेन हमारी फोर हैं, north, south, east, west, north, south, east, west, four direction है। तो इनके बीच की जो डायरेक्शन है उनके बारे में भी यहाँ सोचते हैं। ईस्ट और वेस्ट की, सॉरी नॉर्थ और ईस्ट की जो बीच की है उसको बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट, ध्यान देना, नॉर्थ और ईस्ट की भी, और जो ईस्ट और साउथ तो साउथ ईस्ट, ये बीच की दिशा है। ऐसे ही साउथ और वेस्ट के बीच की साउथ वेस्ट, ये दक्षिण पश्चिम लिख रखा है हिंदी में, और ऐसे ही नॉर्थ वेस्ट यानी कि उत्तर पश्चिम। तो ये टोटल एट डायरेक्शन हो गई, फोर हमारी मेन, फोर उनके बीच की डायरेक्शन है। तो इसको हम डायरेक्शन के बारे में यहाँ समझते हैं। ये यहाँ इसके द्वारा ही समझाया गया है। जो अक्सर उ लिखा हुआ उत्तर को दर्शाता है, उत्तर रेखा कहा जाए, उत्तर दिशा कहा जाएगा। ऐसे ही जो द पूर्व पश्चिम दक्षिण के बारे में हमने यहाँ अभी जो मैंने समझाया है, ये प्रधान दिग्बिंदु हैं, यानी कि जो फोर दिशाएं मैंने बताई हैं वो प्रधान हैं। इन चार दिशाएं के बीच की उत्तर पूर्व, दक्षिणी पूर्व, दक्षिण पश्चिम, उत्तर पश्चिम, ये चार और इनके बीच की अलग दिशाएं हैं।
तो ये दिशाओं से ही हमें पता चलता है कि, कि विकास के घर से जो जो ऊपर डायग्राम था कितना दूर है, खेल का मैदान कितना दूर है, तो ये सब हम डायग्राम से। अब ये दिक् सूचक के बारे में ऊपर आपको मैं बता चुकी हूँ। दिक् सूचक क्या मदद करता है हमारी, किसी स्थान की दिशा का अगर हमें पता लगाना है तो ये यंत्र प्रयोग किया जाता है। ये दिशाओं का पता लगाया जाता है। एक चुंबकीय सुई होती है जो हमेशा कहाँ होती है, उत्तर दक्षिण दिशा में होती है। तो उत्तर नॉर्थ में है तो द, उत्तर दक्षिण में हो सकती है। यानी कि इसने कहा कि जो रेड पॉइंट है वो किधर होता है, उत्तर की तरफ, और दूसरा सिरा किसकी तरफ होता है, दक्षिण की तरफ। ठीक है, ये दिक् सूचक ऐसा जो इसका मेन पॉइंट है वो। अब हम यहाँ देखते हैं सिंबल क्या है। दिशा के बारे में हमने पढ़ लिया और ये दिशा और दूरी के बारे में हमने पढ़ लिया। तीसरा जो इसका प्रतीक है वो प्रतीक, तीसरा सिंबल। यदि किसी मानचित्र का तीसरा घटक है वो क्या है, प्रतीक है। वास्तविक आकार या प्रकार जी विभिन्न आकृतियों के द्वारा, जैसे सिंबल है, भवन का सिंबल, सड़कों का, पुलों का, वृक्षों का, रेल की पटरियों का, कुओं को दिखाना संभव नहीं है, तो उसके लिए हम कुछ सिंबल बना लेते हैं, प्रतीक बना लेते हैं, किसी अक्षर बना लेते हैं, पेड़ बना लेते हैं, चित्र बना लेते हैं, उनके द्वारा हम क्या उनको दर्शाते हैं। जैसे कि हम नीचे इस डायग्राम में देख सकते हैं, तो ये डायग्राम भी इम्पोर्टेंट है। तो ये जैसे रेलवे लाइन के लिए अगर बड़ी लाइन है तो ये ज़्यादा डार्क ब्लैक है, मीटर लाइन है या रेलवे स्टेशन है तो आर एस लिख दिया उसके साथ में, तो ये क्या है, रेलवे स्टेशन है। सड़क है अगर पक्की है तो इस साइड इस तरह से डिजाइन बना दिया, अगर कच्ची है तो इस तरह से। ये बाउंड्रीज हैं, अगर हमारी इंटरनेशनल है तो इस टाइप की है, अगर स्टेट की बाउंड्री है तो इस प्रकार की है, डिस्ट्रिक्ट की है तो इस प्रकार की। तो ये सिंबल याद रखने जरूरी है। अब ये क्या है, रिवर है, ये ब्लैक डॉट क्या है, वेल है, कुआँ है, तालाब है, नहर है, पुल है। तो ये सिंबल याद रखने बहुत जरूरी है। इस प्रकार के ये टेंपल है, गिरजाघर है, मस्जिद है, छतरी है। अब ये पोस्ट ऑफिस पीओ से पीटीओ, पोस्ट और telegraph office, police station PS, RS railway station, तो ये सिंबल बनाए गए हैं। बस्ती, यहाँ जैसे इस प्रकार के रेड सिंबल है तो बस्ती है, इस प्रकार का है तो कब्रिस्तान जिसको जहाँ पर कब्र बनाई जाती है। अब ये पेड़ का है, ये ग्रास का है, तो ये अलग अलग सिंबल है जिनकी इनके द्वारा हम जल्दी समझ सकते हैं। ओके, तो मानचित्र से इस प्रकार से हम अलग अलग जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं। तो ये हम समझ सकते हैं प्रतीकों के उपयोग के संबंध में एक अंतर्राष्ट्रीय सहमति होती है, यानी पूरे इंटरनेशनल स्तर पर ये प्रतीक मान्य होते हैं कि इन प्रतीकों का ये अर्थ होता है। ठीक है, ऐसे ये जो पीछे हमने पढ़े हैं तो उनके बारे में जैसे ये दिखाया गया है यहाँ पर कि यहाँ क्या है, रेलवे स्टेशन है, ये पुलिस स्टेशन है, पीटीओ है, ये रिवर है, गिरजाघर है, ये रेलवे लाइन है। ठीक है, तो ये अलग अलग सिंबल से दिखाया गया है। अब यहाँ विभिन्न रंगों का प्रयोग करके इनके बारे में बताया गया है। तो जैसे यहाँ कलर कौन कौन से, नीले कलर का इस्तेमाल जलाशय के लिए होता है, ध्यान से नीले कलर पानी को दिखाता है, भूरा कलर जो हमारे पर्वत होते हैं, पीला पठारों को, हरा मैदानों को। तो इस प्रकार से अलग अलग कलर का अलग अलग सिंबल बनाया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं मानचित्र के साथ साथ रेखा चित्र क्या है, जिसे हम लाइन रेखा बोल सकते हैं, जो पैमाने पर आधारित न होकर याददाश्त या स्थानीय प्रेक्षण, यानी कि पैमाने के जैसे हमने पीछे लिया था फाइव सेंटीमीटर दर्शाता है, फाइव हंड्रेड किलोमीटर को फाइव सेंटीमीटर दिखाता है, फाइव हंड्रेड मीटर को, तो यहाँ कोई पैमाना नहीं है, वैसे ही हम लाइन लगा देते हैं, रेखा लगा देते हैं। कभी कभी किसी क्षेत्र के कच्चे आरेखण की आवश्यकता है, यानी कि हम उसका डायग्राम बना रहे हैं लेकिन बिना पैमाने के, एक स्थान से दूसरे स्थान पर सापेक्ष दिखाने के लिए। आप यहाँ मान लेते हैं कि आप अपने मित्र के घर जाना चाहते हैं, लेकिन हमें उसको पैमाने से नहीं, उसको आइडिया से बताएँगे कि यहाँ से लेफ्ट हो जाना, राइट हो जाना, आगे जाके लेफ्ट राइट, ऐसे इस प्रकार हम रास्ता बना बता देते हैं। तो एक कच्चा आरेखण होता है जिसको बोलते हैं रेखा चित्र। तो कच्चे आरेख को बिना पैमाने की सहायता से खींचा जाता है, उसको बोलते हैं रेखा चित्र, मानचित्र। ओके, अब है खाका। खाका छोटे क्षेत्र को बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र, यानी कि बिना पैमाने की, यानी छोटा एरिया है उसको बड़े कागज पर हम शो करना चाहते हैं तो उसको बोलते हैं खाका। एक बड़े पैमाने पर मानचित्र में से हमें बहुत सारी जानकारियाँ मिलती हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कभी-कभी जानना चाहते हैं, जैसे कमरे की लंबाई चौड़ाई, जिसे मानचित्र पर नहीं दिखाया जा सकता, उस समय हम एक बड़े पैमाने पर एक रेखा चित्र खींच लेते हैं जिसे हम खाका कहते हैं। जैसे कि हम कई बार क्या घर बनाने के लिए हम उसकी क्या तैयार करवाते हैं घर के लिए किसी आर्किटेक्चर से, तो उसका जो डिजाइन बना लेते हैं उसको बोलते हैं हम खाका। ओके, तो ये था हमारा लेसन नंबर फोर मानचित्र। अगर वीडियो पसंद आए, समझ में आए लेसन, तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Okay students, thank you.